नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey. आज लेक्चर के उनतालीसवें भाग में यानी थर्टी नाइन्थ पार्ट में हैं हम लोग और आधुनिक भारत के इतिहास को लगातार आगे बढ़ा रहे हैं तमाम सारी बुक्स का रेफरेंस लेते हुए। बेसिकली इसमें हम आधुनिक भारत के इतिहास में स्पेक्ट्रम की सहायता ले रहे हैं। हालांकि इसमें दूसरी किताबों की भी तमाम सारे सोर्सेस को मिला करके मैं आपसे चर्चा यहाँ पर करता हूँ। चलिए बगैर देर किए हुए सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं। इस लिंक को आप शेयर कर दीजिएगा अपने अन्य मित्रों के साथ में। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिल जाएगा। टेलीग्राम है virad dubey जीरो वन, इसे आप यहाँ से स्कैन करके जुड़ सकते हैं। इसके अलावा virad dubey जीरो वन नाम से ही हमारे दूसरे सोशल मीडिया जो अकाउंट्स हैं वो भी इसी से ही मिलेंगे, तो आप वहाँ से भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इकाई चार में है और इकाई चार जो है ये आपका आ, सुधार आंदोलन के नाम से है। ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है, ये सुधार आंदोलनों के नाम से है, ये इकाई चार है। इकाई चार में कल हमने अध्याय आठ पढ़ा था। अध्याय आठ जो है, चैप्टर एट जो है ये कंप्लीट हो गया है कल। आज हम लोग चैप्टर नंबर नाइन में है, अध्याय नौ में है। अध्याय नौ जो कि सामाजिक सामाजिक सांस्कृतिक या सांस्कृतिक सुधार आंदोलन या आंदोलनों का अवलोकन अवलोकन इस टाइटल से है। ये टाइटल है आपका चैप्टर नंबर नाइन का और इसमें तमाम सारे जो सुधार आंदोलन संबंधी संस्थाएं और उससे संबंधित जो नेता हैं उनके बारे में चर्चा की गई है। तो हमें यहाँ पर यह ध्यान रखना है, हमें यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि आज हम उन्हीं में से किसी एक नेता और उसकी संस्था के बारे में चर्चा करेंगे। ऐसे करके धीरे धीरे करके चैप्टर्स के कई सारे अन्य पार्ट्स रहेंगे। अब देखिए ये बैच जो है थ्री है, स्टार्ट हो चुका है थर्ड ऑफ अप्रैल को। ठीक है, ये तीन अप्रैल को शुरू हो चुका है और इसमें एडमिशन अभी भी ओपन है सात अप्रैल तक के लिए। तो आप सात अप्रैल तक का वेट ना करें, आज ही तत्काल इसको एडमिशन लें। एडमिशन लेने के लिए आप विरद लाइव कोड का इस्तेमाल ज़रूर करिए। एडमिशन लेने के लिए आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। बाय नाउ पे क्लिक करने से यहाँ पर अवेलेबल ऑफर्स दिखाई देंगे, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो जो अवेलेबल ऑफर्स हैं वो आपको दिखाई देंगे। इनमें से किसी ऑफर को आप चूज़ नहीं करेंगे, बल्कि यहाँ ऊपर एक कूपन कोड लगाने के लिए आ रहा होगा, वहाँ पर आप लिखेंगे Virad, V I R A D L I V L I V, ये लिखेंगे बिना किसी स्पेस के, और यहाँ से इसको अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करते ही आपको यहाँ पर छूट जो है वो दिखाई दे जाएगी और कोर्स की फीस अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे दिखाई देगी। तो इसको आप ज़रूर यूज़ करें और यूज़ करके एडमिशन लें। चलिए अब हम बढ़ते हैं आज के चैप्टर की तरफ। आज के चैप्टर में आ, जो भाग नौ है या कह सकते हैं चैप्टर नंबर नाइन जो है, उसमें सामाजिक सांस्कृतिक सुधार आंदोलन और उनके नेता के बारे में वर्णन किया गया है। सामाजिक सामाजिक सांस्कृतिक सांस्कृतिक सुधार आंदोलन सुधार आंदोलन एवं उनके नेता, यानी कौन सा आंदोलन हुआ है और उस आंदोलन का नेतृत्वकर्ता कौन है, उनके ऊपर इस अध्याय में चर्चा की गई है। तो हम भी इसी के ऊपर चर्चा शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, ठीक है। ध्यान से सारी चीजें नोट करते चलिएगा, समझते चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। समाज सुधार के नाम से अगर हम देखें, अब देखिए जो समाज सुधार का ये जो हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ी है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले कुछ सुधार आंदोलन हुए हैं, जन जागरूकता वहां से शुरू हो चुकी थी। लेकिन यहाँ ध्यान देना ये जरूरी है कि ये प्रबुद्ध वर्ग, ये पढ़ा लिखा वर्ग, ये सुधार आंदोलन में जुड़ने वाले लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पार्टिसिपेट नहीं किए थे। लेकिन जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई और जब वो विफल रही और उसमें भारत की स्थिति और उसमें ब्रिटिश औपनिवेशिक जो सत्ता है उसके आ, आ, कह सकते हैं कि जो व्यवहार है उसको जब देखा गया तो सबक सीखा उन लोगों ने कि हम शिक्षित होने के कारण, शिक्षित होने के बावजूद भी इसमें साथ नहीं दिए हैं, तो आगे जो है साथ देना चाहिए। समाज को आज़ाद कराने में या देश को आज़ाद कराने में औपनिवेशिक विचारधारा से आज़ाद कराने में फिर इन प्रबुद्ध वर्ग का काफ़ी योगदान रहा। तो दो तरीके से हमको सुधार आंदोलन पढ़ने हैं, अठारह सौ सत्तावन से पहले के सुधार आंदोलन, फिर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आपके बीच में हुई ही है, उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद के आंदोलन, जिसमें से कई आंदोलन ऐसे हैं जो पहले स्थापित जो संस्था थी उसी को रिफॉर्म करते हुए आगे बढ़ाए गए, जिसमें brahmo samaj का भी नाम लिया जा सकता है। तो आज हम लोग brahmo samaj और raja ram mohan roy जी के बारे में ही बात करने जा रहे हैं। तो आप हेडिंग डाल दीजिए, raja ram mohan roy, raja ram mohan roy या रॉय और brahmo samaj, brahmo samaj. आज इसी के ऊपर चर्चा होगी, विस्तृत चर्चा होगी। सुनने का भी इसमें आज बहुत सारी चीजें हैं, समझने की भी चीजें हैं और लिखने की भी चीजें हैं, तो आप अपने अनुसार सुनते समझते और लिखते चल चलिएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है? देखिए, उन्नीसवीं सदी के भारत की अगर विशेषता की बात करी जाए तो ये जबरदस्त जो बौद्धिक और सांस्कृतिक जो उथल पुथल है वो हमको होते हुए वहां पर दिखाई देता है।
आधुनिक अगर हम पश्चिमी संस्कृति की बात करें तो इसके प्रभाव से विदेशी शक्ति जो है वो इसके प्रभाव को यहाँ पर आरोपित करना चाहती थी और उससे लगता था कि भारत जो है उस विदेशी शक्ति से पराजित हो जाएगा। ये कल भी मैंने आपको इसके ऊपर चर्चा करते हुए चीज़ें बताई थी। स्वाभाविक सी बात है कि इसके विरोध में कुछ लोगों के मन में चेतनाएं जो हैं वो जनी जगी, जिसे भारत में जनजागृति का काल कहा गया। तो जो भी समझदार या प्रबुद्ध भारतीय थे उन्होंने अपने समाज की शक्ति और शक्ति के साथ साथ उस समाज की जो कमजोरी थी दोनों को भांपा और भांप करके कमजोरियों को दूर करने के उपाय खोजने लगे। तो 19वीं सदी के इसी बुद्धिजीवी वर्ग ने, जिन्होंने जिसके जिसके बारे में कल हमने कल कल के चैप्टर में चर्चा करी और जिन्होंने ये पाया कि हमारे समाज को शुद्धिकरण की आवश्यकता है, उसके धर्म और संस्कृत में शुद्धिकरण की आवश्यकता है, तो उन्हीं बुद्धिजीवियों जीवियों ने सामाजिक और धार्मिक सुधार की जो तत्काल आवश्यकता महसूस करी, उसी आवश्यकता ने तमाम सारी संस्थाओं, आंदोलनों और नेताओं को जन्म दिया। और इन्हीं में से एक संस्था है brahmo samaj और उसके नेतृत्वकर्ता हैं raja ram mohan roy. अगर हम raja ram mohan roy की बात करें तो इन्हें आधुनिक भारतीय संस्कृति का पितामह कहा जाता है। आधुनिक भारत के प्रथम नेता के तौर पर भी इनको दे, देखा जाता है। तो कई सारी उपाधियां इनको, आधुनिक भारतीय संस्कृति के पिता या पितामह, ठीक है, ये नाम इनको दिया जाता है। भारतीय पुनर्जागरण पुनर्जागरण के पितामह इन्हीं को कहा जाता है। भारतीय जो आधुनिक भारतीय साहित्य है और पत्रकारिता है, आधुनिक लगा लेंगे इसमें, आधुनिक आधुनिक भारतीय पत्रकारिता पत्रकारिता के जनक के रूप में भी इनको जाना जाता है। तो कम काफी सारा इनको जो है टाइटल जो है वो अलग अलग तरीके का मिलता है। <clears throat> देश, जनता और समाज के प्रति इनका बहुत गहरा प्रेम है, बहुत गहरा रिश्ता है। इन्होंने सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक, बौद्धिक, हर एक तरह से जो भारत का उत्थान किया जा सकता था उस उत्थान के बारे में इन्होंने विचार किया। न सिर्फ विचार किया, उसके लिए कठिन परिश्रम भी किया इन्होंने।
तो ये <clears throat> अगर हम देखें raja ram mohan roy जी को, तो शायद ही ऐसा कोई क्षेत्र आपको दिखाई दिए जिसमें माहिर ना हो, या जिसके सुधार के बारे में इन्होंने सोचा ना हो, या जिसके सुधार के बारे में इन्होंने काम ना किया हो। स्त्री शिक्षा की बात ले लीजिए, जाति प्रथा के समापन की बात ले लीजिए, धार्मिक जो रूढ़िवादिता है उसको समाप्त करने की बात ले लीजिए, वैश्विक जो एकता है उसको बनाने की बात कर लीजिए, धार्मिक सांप्रदायिक एकता को बनाने की बात कर लीजिए, आर्थिक रूप से सभी लोगों की समान समानता की बात कर लीजिए, राजनीतिक समानता की बात कर लीजिए, हर एक क्षेत्र में पढ़ाई लिखाई के बारे में बात कर लीजिए इनसे आप, हर जगह इन्होंने अपने आप को प्रेजेंट किया है और उसमें एक अतुलनीय योगदान देने हेतु जो भी उनका समर्पण हो सकता था वो किया है। सत्रह सौ बहत्तर से अठारह सौ तिरासी तक ये इस संसार में रहे। अठारह सौ तिरासी में ब्रिस्टल में, ब्रिटेन में इनकी मृत्यु हो गई थी, इंग्लैंड में। पर उससे पहले इन्होंने बहुत सारे चेंजेस किए। भारतीय पुनर्जागरण का पिता इसीलिए इनको कहा जाता है। आधुनिक भारत का निर्माणकर्ता कहते हैं इनको। टाइटल्स में और भी चीजें जोड़ सकते हैं, आधुनिक भारत का निर्माणकर्ता, आधुनिक भारत का भारत का निर्माणकर्ता निर्माणकर्ता। स्वामी विवेकानंद ने तो इन्हें युग पुरुष की उपाधि भी दी है। और स्वाभाविक सी बात है कि ऐसे लोग जल्दी जन्म नहीं लेते हैं, एकदम विलक्षण प्रतिभा के धनी थे ये। हालांकि पारिवारिक तौर से अगर हम देखें, बंगाल से बिलोंग करते हैं, एक संभ्रांत परिवार से हैं, ब्राह्मण परिवार से हैं और एक ब्राह्मण श्रेष्ठ परिवार से हैं, मतलब कोई गरीबी नहीं है, कुछ ऐसा वाले बात नहीं है। और बड़ी आपको ये चीज़ और अच्छे से समझना होगा कि जब हम किसी ऐसे वर्ग से बिलोंग करते हैं जिसको प्रताड़ित किया गया हो, जिसको पिछड़ा कारक किया गया हो या जो शोषित रहा हो, तो हमारे मन में स्वाभाविक बात है कि हम उसके दर्द को समझते हैं और उसके खिलाफ जो है समाज में आवाज़ उठाते हैं और एक दिन जो है ऐसा होता है कि हम उसके हित के लिए काम करने लगते हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा कठिन काम तब हो जाता है जब आप एक संभ्रांत परिवार से हो, श्रेष्ठ परिवार से हो, धनाढ्य परिवार से हो और जिस समय भारत में जाति प्रथा चल रही हो तो उस समय श्रेष्ठ जाति से भी हो, सब कुछ राजा हो एक तरीके से। अब ये तो वास्तविक राजा नहीं है, राजा की उपाधि अकबर द्वितीय ने दी थी जब ये लंदन जा रहे थे उनकी पेंशन के बारे में बात करने के लिए, तो राजा की उपाधि दी थी, तो तब से राजा की उपाधि लगती, लेकिन फिर भी राजा जैसी, रुपए पैसे की कमी नहीं, बड़े परिवार के लोग। और बड़े परिवार, बड़े समाज, सभ्य समाज के होने के बाद जब वो पिछड़े समाज की बात करते हैं, और वो पिछड़ा किसी भी रूप में, चाहे स्त्री के रूप में हो, फिर वो चाहे कह सकते हैं कि शिक्षा के रूप में हो, संस्कृति के रूप में हो, धार्मिक रूप में हो, सामाजिक रूप में हो, आर्थिक रूप में हो, किसी भी रूप में पिछड़ा समाज हो, तो उनके लिए बात कर पाना ये बिरादरी से खिलाफ एक तरीके से लगने लगता है। तो बहुत कठिन कार्य है।
आप बिलीव करिए कि आप एक बहुत बड़े परिवार से हैं और आप जो है अपने ही और, और उस समय को या, याद करिए, 19वीं शताब्दी का वो समय जिस समय अगर आप अपने बिरादरी से अलग कार्य करेंगे तो आपको बिरादरी से बाहर कर दिया, इन्हें भी बिरादरी से बाहर कर दिया, घर से भगा दिया गया था, निकाल दिया गया इन्हें देश समाज से। और खुद इनकी माताजी ने ही इनके कर्म कर्मों का आगे चल करके विरोध करने पर मजबूर हुई। ऐसे में जब आप सामंजस्य बैठाते हैं तो ये बड़ा कठिन होता है, जिसको इन्होंने बैठाया है। raja ram mohan roy जो थे, ये प्राच्य और पाश्चात्य दोनों के चिंतन का संश्लिष्ट रूप जो है उसका प्रतिनिधित्व करते थे। अब पाश्चात्य चिंतन क्या है? पाश्चात्य चिंतन और प्राच्य चिंतन, इन दोनों का मिला जुला रूप, इन दोनों का संश्लिष्ट रूप जो है, संश्लिष्ट संश्लिष्ट रूप, इसको जो है इसका समर्थन था उनका, इसका समर्थन करते थे। अब कल के लेक्चर में किसी ने मुझसे पाश्चात्य के बारे में पूछा, हालांकि मैंने टाइप करके रिप्लाई किया था, लेकिन पाश्चात्य का मतलब होता है वेस्टर्न कल्चर, जिसको हम वेस्टर्न बोलते हैं, पश्चिमी दुनिया। और प्राच्य मतलब भारत की जो प्राचीन संस्कृति है, वैदिक या फिर आ, आ, कह सकते हैं जैन, बौद्ध, इस तरीके वाली जो संस्कृति है वो प्राच्य संस्कृति है। तो ये दोनों का मिला जुला जो रूप था, इसकी जो अच्छाइयां हैं वो हिंदू धर्म में प्राच्य जो संस्कृति है उसमें मिला करके एक नया रिफॉर्म करके तैयार करके आए सामने और उसको लोग उसका जो है पालन करें, ऐसा उनका मानना था। तो वो शुद्ध होगा, ऐसा उनका मानना है। भाई सिंपल सी बात है कि अगर हमारे पास में कुछ बुरा है तो हम उसका त्याग करें और दूसरे के पास अगर कुछ अच्छा है तो उसको एक्सेप्ट करें, फिर चाहे हमारी संस्कृति और हमारा धर्म कितना ही अच्छा क्यों ना हो तब भी, ये उनका एक मान्यता है। बाकी अगर हम उनकी भाषा की पकड़ की बात करें तो तकरीबन 12 से अधिक भाषाओं पर ज्ञान था, 12 से अधिक भाषाओं का ज्ञान। तो पहले तो आपको ज्ञान लेना पड़ता है, तभी तो ज्ञान बांट पाएंगे। संस्कृत की बात कर लीजिए आप, फारसी की बात कर लीजिए, अरबी की बात कर लीजिए, अंग्रेजी की बात कर लीजिए, ग्रीक की बात कर लीजिए, हिब्रू की बात कर लीजिए, तमाम सारी भाषाओं के ऊपर उनकी मजबूत पकड़ थी। तकरीबन 16 वर्ष के थे जब उन्होंने मूर्ति पूजा के खिलाफ जो है बोलना शुरू कर दिया था, जब मूर्ति पूजा की खिलाफत करना शुरू कर दी थी। और युवावस्था में ही वो वाराणसी गए, वाराणसी।
वाराणसी वही जिसे आप आज बनारस के रूप में जानते हैं। और वाराणसी में जाकर के वहां पे संस्कृत साहित्य और हिंदू दर्शन, संस्कृत साहित्य और हिंदू दर्शन, हिंदू दर्शन, इसका जो है पहले उन्होंने ज्ञान हासिल किया वाराणसी में जाकर के। तो स्वाभाविक सी बात है कि जो संस्कृत भाषा है और जिस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं बंगाली हैं, तो उनको अपनी क्षेत्रीय भाषा का अच्छी तरीके से तो ज्ञान है ही। उन भाषाओं में ये दो भाषाएं और जोड़ लीजिए। तो वहां से इन्होंने हिंदू दर्शन इत्यादि का जो है वो ज्ञान अर्जन किया। उसके बाद वो पटना गए, पटना, वहां से उन्होंने कुरान के बारे में सीखा, वहां से उन्होंने कुरान के बारे में सीखा। फारसी उन्हें पढ़नी पड़ी। फारसी के अलावा इसी तरीके से अरबी साहित्य का भी उन्होंने यहीं पर अध्ययन किया, अरबी साहित्य का अध्ययन ये उन्होंने कहाँ किया? ये पटना में किया है। और ऐसे करके तमाम सारी भाषाओं का मैंने बताया आपको कि बारह से अधिक भाषाओं के ऊपर उनकी पकड़ है। बाद में आगे चल करके जो वेस्टर्न जो जो चिंतन है, पाश्चात्य चिंतन जो है, और पाश्चात्य चिंतन से जुड़ी जो पाश्चात्य संस्कृति है, उसका भी उन्होंने गहरा अध्ययन किया। और आपको मालूम है बाइबल, अब क्योंकि इसका एक प्रमुख स्रोत जो है वो बाइबल है, बाइबल अगर हम पाश्चात्य जो साहित्य है उसके तौर पर देखें या फिर उस तरह की जो संस्कृति है उसके तौर पर देखें, तब फिर आपको दूसरी कुछ भाषाएं सीखनी पड़ेंगी, जैसे कि जैसे कि आपकी हिब्रू भाषा है। उन्होंने इसीलिए हिब्रू सीखा कि वो जो है बाइबल को पढ़ सकें, उसकी बात को समझ सकें उस भाषा में जिस भाषा में लिखी। ट्रांसलेशन ट्रांसलेशन अलग चीज़ है, उसी भाषा में जाकर के उस साहित्य को पढ़ना अलग सोच। देखिए, हो सकता है किसी ने बाइबल का ट्रांसलेशन किसी दूसरी लैंग्वेज में किया हो, फिर वो उसको पढ़ें तो जो ओरिजिनल बात है वो उनके समझ में नहीं आएगी, क्योंकि ट्रांसलेटर हो सकता है चीज़ों को बदल दे, चेंज कर दे। इसलिए पहले वो भाषा सीखी जिस भाषा में वो साहित्य लिखा गया है, जिस भाषा में वो ग्रंथ लिखा गया है। तो इसके लिए उन्होंने हिब्रू भाषा सीख ली, इसके लिए उन्होंने ग्रीक भाषा जो है वो सीख ली। इस तरीके से भाषा को उन्होंने बहुत सीखा।
ये चीज हमको ध्यान रखनी। मैंने आपको बताया कि जैसे 16 वर्ष के थे तकरीबन, जब ये अल्पायु के ही थे, तो उन्होंने जो मूर्ति पूजा है, मूर्ति पूजा, उसका विरोध किया, मूर्ति पूजा का विरोध करना शुरू कर दिया और प्रचार भी किया कि मूर्ति पूजा की आवश्यकता नहीं है। इसका अर्थ ये नहीं है कि हिंदू धर्म का विरोध किया। यहां ये बात ध्यान रखना जरूरी है कि इन्होंने वैदिक जो धर्म है उसको एक्सेप्ट किया, हिंदू धर्म को बनाए रखा, लेकिन बावजूद कि हिंदू धर्म में जो शुद्धता है नष्ट जो हो गई है, जो अशुद्धता आ गई है, उस अशुद्धता को नष्ट किया जाए और शुद्ध हिंदू धर्म, और उसमें पाश्चात्य संस्कृत का अगर कोई अच्छा चीज है तो उसको भी इन्वॉल्व करके उसे और शुद्ध किया जाए और उन्नत किया जाए, ये विचार था। लेकिन लोग कहाँ मानने वाले थे। 1909 में उन्होंने फारसी भाषा में एक किताब लिखी, माफ कीजिएगा 1809, फारसी भाषा में उन्होंने एक किताब लिखी। किताब का नाम है फतुहात उल मुआहुद्दीन। फतुहात, माफ कीजिएगा फतुहात नहीं, तुहफात, ठीक है। तो इसका नाम क्या है? तुहफात उल मुवाहिदीन। ये किताब लिखी ये फारसी भाषा में। अब फारसी भाषा में जो किताब है इसी को गिफ्ट टू मोनोथेसिस्ट बोला जाता है। इसी को क्या बोला जाता है? अ गिफ्ट टू मोनोथेसिस्ट, थेसिस्ट ये बोला जाता है। एकेश्वरवादियों को उपहार, एकेश्वरवादियों को उपहार, ये एक किताब लिखी इन्होंने पर्शियन लैंग्वेज में। अब देखिए, हिंदू संस्कृत का व्यक्ति, ब्राह्मण परिवार से बिलोंग करने वाला व्यक्ति, विदेश भाषा का या विदेशी भाषा का चीज़ों को सीख रहा है और उसकी किताबों को लिख रहा है। अब उस समय भारत में आप धर्म के तौर पर देखें तो हिंदू धर्म, इस्लाम, जैन, बौद्ध, ये बड़ी मात्रा में, तो जैन बौद्ध फिर भी थोड़ा, लेकिन अगर हम विदेशी भाषाओं के तौर पर अगर हम देखें, विदेशी धर्म के तौर पर देखें तो फिर ईसाई। तो मूल रूप से हिंदू, मुस्लिम और ईसाई, ये तीन कॉम्बिनेशन को एक तरफ एक दिमाग में रखने का प्रयास कीजिए। और ये हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं और इन्होंने फारसी में किताब लिखी है एकेश्वरवादियों का को उपहार।
और इस किताब के कारण इनकी बहुत आलोचना हुई। कारण क्या है? इस किताब में उन्होंने एकेश्वरवादी का मतलब एक ईश्वर का विश्वास करने वाला, और हिंदू धर्म में बहु ईश्वरवादी विचारधारा के लोग ज्यादा थे। बहु ईश्वरवादी का मतलब अनेक देवी देवता। तो जो देवी देवता हैं, देवी देवता और अनेक देवी देवता जो हैं, बहुत सारे देवी देवता जो हैं, उनमें विश्वास, देवी देवताओं में विश्वास और अनेक देवी देवताओं में विश्वास, अनेक देवी देवताओं में विश्वास का इन्होंने क्या किया, विरोध किया इस किताब। स्वाभाविक सी बात है कि ये अपने ही समाज के क्या हो गए होंगे, विरोधी हो गए होंगे उस समय। इसके विरुद्ध जो है एकेश्वरवाद के पक्ष में पुरजोर समर्थन किया। और आपको मालूम है इस्ला, इस्लाम जो है वो एकेश्वरवाद का समर्थन करता है। तो लोगों ने यहां तक आरोप लगा दिया कि यार ये तो अपने धर्म से भ्रष्ट हो चुके हैं। और बहुत तार्किक तरीके से, ऐसा भी नहीं कि ऐसे बस लिख दिया। <coughs> एकेश्वरवादियों को उपहार जो इन्होंने लिखा है, जिसमें अनेक देवी देवताओं के विश्वास का इन्होंने पर विश्वास करने का जो विरोध करने का जो उन्होंने अनुरोध किया है, उसके लिए जबरदस्त समर्थन भी उन्होंने किए हैं। पांच उपनिषदों का इन्होंने रेफरेंस दिया, पांच उपनिषद और अन्य वेद आदि जो हैं उनका रेफरेंस देकर के ये काम किया है। ऐसे नहीं कि हम कह रहे हैं तो मान लो कि भाई एकेश्वरवादी चीजें ही हैं। जिस धर्म से आप बिलोंग करते हैं उसी धर्म की प्राचीन एकता में आपको ये समझ में आएगा कि वह भी एकेश्वरवादी ही है। और इस चीज को अपने, अब देखिए उस समय तो भारत एक राष्ट्र के रूप में नहीं आया है, तो लोग अपने अपने राज्य को, अपने अपने गांव को देश के रूप में जानते हैं और उससे बाहर जाने वाले को विदेशी कहते हैं। तो जो इनका बंगाल वाला हिस्सा है, अपना देश जो है, अपना देश हम इसलिए नहीं कह रहे हैं यहाँ पर क्योंकि आप फिर गलत समझ जाएंगे। तो इन्होंने अपने जो बंगाल का जो क्षेत्र है उस उसके लोग, वहां के लोग इस चीज को समझ पाएं, इसलिए बंगाली अनुवाद लिखा ये उपनिषदों का, वेदों का, और लिख करके बता करके समझाया कि देखो नहीं है इसमें। प्राचीन हिंदू धर्मशास्त्र की जो एकेश्वरवाद की जो विचारधारा है उसका समर्थन करते हैं ये वेद और उपनिषद। और मैंने भी वही चीज आपको यहां पर समझाया है। ये बीच में कहीं से बहुत सारे देवी देवताओं के ऊपर विश्वास की चीजें चल पड़ी हैं, जिससे लेकर के रूढ़िवादिता, अंधभक्ति और जो अंधविश्वास है वो पनप रहा है। तो इसलिए उन्होंने इसके समर्थन की बात करी, किसके? एकेश्वरवादी, एकेश्वर विचारधारा के, और अनेक देवी देवताओं के विश्वास का असमर्थन किया। ठीक है, ये बात समझ में आ गई सभी को, हाँ या नहीं? यहां तक सबको क्लियर है?
तो अब इसके आगे अगर हम थोड़ा सा बढ़ें और इनके विचारों को जानने का प्रयास करें, क्योंकि हमको धीरे धीरे जो इनकी इंस्टीट्यूट है जिसको आप brahmo samaj के नाम से जान रहे हैं, इस तक भी बढ़ना है। तो अब देखिए अगली घटना क्या है। ये तो एक पॉइंट मैंने आपको बताया समझाने का प्रयास, आई होप कि उनके विचारों को आप समझ पाए हों। 1814 में वो इधर उधर भ्रमण करने के बाद 1814 में कलकत्ता लौट आए। कलकत्ता, हालांकि यहाँ नौकरी वोकरी भी करी जैसे। तो 1814 में जब वो कलकत्ता लौट आए तो इनके विचारों से प्रभावित होकर के बहुत सारे जो युवा थे वो इनकी ओर आकर्षित होने लगे, और उन्हीं आकर्षित युवाओं ने जो एक दल बनाया इनके साथ मिलकर के, Ram Mohan Roy, Ram Mohan Roy और इनके समर्थन या इनकी ओर आकर्षित होने वाले समर्थित जो युवा हैं, इनकी एक मंडली तैयार हुई, इनका एक ग्रुप तैयार हुआ, मंडली। अब ये सारे फ्रेंड्स थे, एक दूसरे के मित्र हो गए, लेकिन इनके सबकी विचारधाराएं जो हैं वो मिलती जुलती थी। तो इन लोगों ने एक दूसरे को आकर्षित किया और फिर ये एक जगह पर आकर के बैठ करके चिंतन करने लगे। इसी साल 1814 में ही कलकत्ता में इसी मित्र मंडली ने एक सभा की स्थापना कर ली जिसे aatmiya sabha कहा गया। aatmiya sabha, बेसिकली यही aatmiya sabha हो गई, इसी को aatmiya sabha कहा गया। ये मित्र मंडली जो है aatmiya sabha, और यही जो aatmiya sabha है जिसे आप आत्मीय का मतलब जो आत्मीय कौन होते हैं, मित्र ही होते हैं, तो इनको मित्रों का समाज कहा गया। इसको क्या कहा गया, मित्रों, मित्रों का समाज, ठीक है, इसको मित्रों का समाज कहा गया, या ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स इसको कह सकते हैं, society of friends, of friends, ठीक है। तो ये aatmiya sabha है जो आपको ध्यान रखना है। तो पहले तो ये aatmiya sabha बनी, जिस जो इनके विचार को समझते थे, जो चेंजेस लाना चाहते थे, ऐसे लोग। और इस aatmiya sabha में फिर चिंतन मनन होना शुरू किया, जिसने धीरे धीरे करके जो मूर्ति पूजा है, जाति प्रथा के जो कठोरताएं हैं समाज में, वो।
बे रोक टोक या आधारहीन जिसको कह सकते हैं, अर्थहीन जो रीति रिवाज हैं, सामाजिक कुरीतियां हैं, इन सब का इस aatmiya sabha ने कड़ी कड़े शब्दों में विरोध करना शुरू किया, भर्त्सना करनी शुरू करी। और इन लोगों ने जो मानवीय तर्क शक्ति है, ये विरोध करने के लिए ये जो कुरीतियां हैं, असमानता है, जाति प्रथा है, मूर्ति पूजा है, ढकोसलापन जो है, इन सब का विरोध करने के लिए ऐसे नहीं कि ऐसे ही बिना निराधार विरोध करना शुरू कर दिया, मानवीय तर्क शक्ति का सहारा लिया इसके लिए। इन्होंने अपने विचार प्रकट किए। उन्होंने कहा कि किसी भी सिद्धांत की बात करें, चाहे वो प्राच्य हो यानी कि जो पुराना संस्कृति का हो भारत के ही, या फिर वेस्टर्न कल्चर की भी बात कर लें जो आधुनिक वेस्टर्न कल्चर है, ओल्ड इंडियन कल्चर या फिर मॉडर्न जो वेस्टर्न कल्चर है, किसी भी कल्चर की बात कर लें, सभी में सभी को तर्क शक्ति से जो है वो नापना जाना चाहिए, खरे उतरने की कसौटी पे कसे जाना चाहिए। उनकी अपनी ये धारणा थी कि जो वेदांत दर्शन है उन वेदांत दर्शनों को भी तर्क शक्ति के आधार पर कसौटी पे कसा जा सकता है और किसी भी स्थिति में मनुष्य को तब तक पवित्र ग्रंथों के ऊपर, शास्त्रों के ऊपर, बड़े-बड़े जो दूसरे पुस्तकें हैं उनके ऊपर, विरासत में मिली जो दूसरी परंपरा परंपराएं जो होती हैं उनके ऊपर अंधभक्ति करते हुए विश्वास करना नहीं चाहिए, बल्कि उसे आधुनिकता के या आज के वर्तमान के समय की जो उनकी नीड है उसके आधार पर उनको तार्किक रूप से जो है उसे कसौटी पे कसना चाहिए। और जब कभी भी लगे कि यार ये हमारी कसौटी पे खरा नहीं उतर रहा है, तो उन परंपराओं से हट जाने में बिल्कुल भी हिचकिचाना नहीं चाहिए। ये ये सारे विचार जो है इस सभा के द्वारा raja ram mohan roy जी ने प्रचारित करना शुरू किया। मानवीय तर्क शक्ति जो है ये अनएक्सेप्ट करना शुरू कर दे कि यार ये जो चेंजेस हैं ठीक नहीं है, या जो ये जो रूढ़िवादिता है वो ठीक नहीं है, तो दोनों को बदला जा सकता है। वे परंपराएं, वे रीतियां जो समाज के लिए हानिकारक सिद्ध हो रही हों और समय का ऐसा तकाजा हो गया हो कि अब उन्हें एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, तो तुरंत बेहिचक उनसे दूर हो जाना चाहिए मानव को और उन्हें संशोधित कर देना चाहिए। तो ये जो दृष्टिकोण है, ये दृष्टिकोण अपनाने का काम aatmiya sabha ने प्रारंभिक रूप में किया।
ये दृष्टिकोण भारतीय धर्म तक सीमित रहा हो, ये दृष्टिकोण केवल प्राच्य जो धर्म है उसके लिए ही केवल इन्होंने कहा हो, ऐसा भी नहीं है। मैंने आपको बताया कि पाश्चात्य संस्कृति के बारे में भी अगर ऐसा लगता है, आधुनिक पाश्चात्य संस्कृति के बारे में, तो आप उसे भी अनएक्सेप्ट करें। ईसाई धर्म को उन्होंने ईसाई धर्म का इस वजह से कई बार उसको क्रिटिसाइज भी किया है, जबकि ईसाई धर्म को मानते भी थे, दोनों बातें। और क्योंकि उन्होंने न सिर्फ जो प्राच्य विचार हैं उनको कसौटी पर कसने की बात कही, बल्कि जो पाश्चात्य विचार हैं उनको भी तर्कशक्ति के आधार पर, तर्कशक्ति के आधार पर कसौटी पे कसने की बात कही, कसौटी पर रखें और अनएक्सेप्ट हो तो अनएक्सेप्ट करें। जब ये बात उन्होंने करी तो प्राच्य विचारधारा वाले लोग तो इनके विरोध में होंगे ही, जो रूढ़िवादी विचारधारा वाले हैं। लेकिन कई सारे इनके ईसाई मित्र हुआ करते थे जो पाश्चात्य विचार के थे, वेस्टर्न संस्कृति से बिलोंग करते थे, वेस्टर्न कल्चर से बिलोंग करते थे। तो कई सारे उनके जो ईसाई मित्र हैं, ईसाई मित्र, वो ईसाई मित्र जो थे वो भी इनसे नाराज हो गए, वो इनसे नाराज हो गए, यार अपने के लिए कर रहे हो करो। और उनको उनको तब तक बड़ा मजा आ रहा था जब तक ये और इनके जो मित्र मंडली है ये प्राच्य विचार के ढकोसले को दिखा रही थी, बता रही थी। हिंदू धर्म की जो विवेकशीलता है उसकी समीक्षा जब तक ये कर रहे थे तब तक तो इन लोगों को ठीक लगा, लेकिन जब उन्होंने ये बात कही कि ये ये जो नियम हम आप बता रहे हैं ये नियम पाश्चात्य संस्कृति पर भी लागू होता है, तो इनके जो ईसाई मित्र थे वो कहीं ना कहीं से रूठ गए, क्योंकि उनका विश्वास था कि वो हिंदू धर्म की कमियां गिना करके कहीं ना कहीं आगे चल करके, क्योंकि वो हमारे मित्र हैं तो वो इन्हें ईसाई धर्म अपनाने के लिए प्रेरित कर देंगे, जबकि raja ram mohan roy जो हैं वो ये करने नहीं जा रहे थे। उनका ये विचार था कि हिंदू धर्म में हिंदू धर्म में जो कुरीतियां हैं, कुरीतियां, उन्हें क्या किया जाए, उन्हें समाप्त किया जाए और धर्म को शुद्ध किया जाए, ना कि नए धर्म को अपनाया जाए और इस धर्म को हटाया जाए। ऐसा करने का उनका विचार नहीं था। तो इसी वजह से मतभेद हमको देखने को मिलता है। और इतना ही नहीं, आगे आपको मैं बता दूं कि ईसाई धर्म में भी कुछ कुरीतियां थीं जिसके ऊपर उन्होंने उंगली उठाई।
विशेष करके उसमें जो अंध आस्था की बात है उनको भी तर्क शक्ति के अनुसार देखने के लिए जोर उन्होंने देना शुरू किया। और इसीलिए 1820 में, 1820 में precepts of Jesus, precept precepts of Jesus, precepts of Jesus, ये इन्होंने एक किताब लिखी, या जीसस लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो प्रीसेप्ट ऑफ जीसस नाम की उन्होंने एक किताब भी लिखी, प्रीसेप्ट ऑफ जीसस। इस किताब में, इस पुस्तक को जब उन्होंने प्रकाशित किया तो उन्होंने न्यू टेस्टामेंट के जो नैतिक और दार्शनिक चिंतन थे उसकी बड़ी प्रशंसा करी, लेकिन उसी प्रशंसा के साथ साथ उसमें जो उसमें चमत्कारिक शक्तियों के बारे में बात करी गई थी, चमत्कारिक कहानियों के बारे में जो बात करी गई थी, उन्होंने सजेशन दिया कि न्यू टेस्टामेंट को उन चमत्कारिक शक्तियों को अपने जो जो संदेश है या जो धार्मिक जो चिंतन है उससे अलग करना चाहिए, तब जाकर के वो शुद्ध बनेगा। उनका भी मतलब यही विचार था कि ईसा मसीह जो थे उनके जो उच्च नैतिक शैक्षिक संदेश या उच्च नैतिक संदेश जो हैं उसको एक्सेप्ट किया जाए धर्म के नाम पर, ना कि तमाम सारे जो चमत्कार बताए गए हैं उसके नाम पर लोगों को भ्रमित किया जाए। और यही सारे जो विचार जो मैंने आपको यहां पर बताया पीछे, ये ये विचार और ये विचार जो aatmiya sabha के माध्यम से वो फैला रहे थे, इन्हीं सब विचारों और उद्देश्यों को साकार करने के लिए आगे चल करके ब्रह्म सभा की स्थापना हुई। ब्रह्म सभा, ब्रह्म सभा की उन्होंने स्थापना करी। एक तो इसका मतलब जो aatmiya sabha है वो पूर्वगामी है ब्रह्म सभा की, और यही ब्रह्म सभा आगे चल करके brahmo samaj कहलाया। brahmo samaj यही कहलाया, और इसकी स्थापना जिन्होंने 1828 में की थी, 1828 में। brahmo samaj के अनुसार बुनियादी तौर पर जितने भी धर्म हैं बेसिकली वो सब एक ही संदेश देते हैं। जीवन जीने का अलग अलग स्वरूप जरूर बताते हैं, लेकिन संदेश एक ही तरीके का है कि कैसे मानव को रहना चाहिए, कैसे जीना चाहिए।
बुनियादी तौर पर सभी धर्म एक ही संदेश दे रहा है, उनका ये मानना है, और सभी धर्मों के अनुयायी इसी नाते भाई भाई होने चाहिए। ब्रदरहुड, कॉमन ब्रदरहुड की भावना होनी चाहिए रिलीजन टू रिलीजन बेसिस पे अगर हम देखें तो। brahmo samaj के माध्यम से उन्होंने एकेश्वरवाद को, एकेश्वरवाद इसको बहुत ज्यादा इस पर जोर दिया और इसका बढ़ावा किया। ईश्वर एक है और ईश्वर एक है और वही सभी सद्गुणों का केंद्र है, वही सभी सद्गुणों का आधार है, भंडार है। परमात्मा जो है वो निर्गुण है, निरंकार है, उसका कोई आकार नहीं है, वो सर्वव्यापी, सर्वशक्तिमान, सृष्टि का रचयिता, पालनकर्ता, वो सब वही है। और इसीलिए क्योंकि वही एक है ये सब काम करने के लिए, इसीलिए अनेकेश्वरवादी होना, अनेक पर बल देना, ये ठीक नहीं है, क्योंकि ये सब करने वाला एक अनंत है। इसलिए मूर्ति पूजा की आवश्यकता नहीं है, अनावश्यक है मूर्ति पूजा। और इसीलिए जो ब्रह्म सभा जो थी, ब्रह्म सभा की जो जो बिल्डिंग थी, जो आवास था, जो हुआ करता था, इसमें किसी भी प्रकार का चित्र, मूर्ति, पेंटिंग, पूजा पाठ, पूजा पाठ या भी जो भी धार्मिक कर्मकांड होते हैं, धार्मिक कर्मकांड, वो जो है यहां नहीं होते थे, मना थे, मना, ये नहीं होंगे आप, क्योंकि जो करना है आप मना स्थिति से करिए स्वयं, ये सब ढोंग करने की आवश्यकता नहीं है, इसको वो ढोंग का स्वरूप मानते। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है, बहुत जरूरी है। और इसीलिए ऐसी ध, ऐसी धर्म ग्रंथ या ऐसी धार्मिक पुस्तकें, ऐसे धर्म ग्रंथ या जो भी धार्मिक पुस्तकें हैं जो अनेक देवी देवताओं, अनेक देवी देवताओं पर विश्वास करने के लिए बोलती हों, उनका भी इन्होंने क्या किया, विरोध किया। और वैसे भी टेक्स्ट पर इनका थोड़ा ज्यादा बिलीव नहीं हुआ करता था, क्योंकि किसी ने लिखा होगा। उनका मानना था कि पुस्तक जो है वो त्रुटिहीन, त्रुटि से युक्त हो सकती है, कोई जरूरी नहीं कि सारी पुस्तकें त्रुटिहीन ही हो, यानी उसमें त्रुटियां संभव हैं क्योंकि मानवकृत है वो, इसलिए आंख बंद करके उस पर बिलीव नहीं करना चाहिए।
इसीलिए आप देखेंगे कि brahmo samaj जो है उसने एक सर्वधर्म समभाव जो है उस पर जोर देते हुए आपको ये दिखाई देता है। सभी धर्मों में एक ही सत्य निहित है, इसलिए सभी धर्मों का आदर करना चाहिए, ये करते हुए दिखाई देता है। सभी धर्मों के प्रति मित्रतापूर्ण व्यवहार रखना चाहिए, और यही सब चीजें वो सिखाते रहे। और जिंदगी भर raja ram mohan roy जी जो थे वो अपने निडर धार्मिक दृष्टिकोण से जो भी रूढ़िवादी जो विचारधारा के लोग थे, जो आलोचना करते थे, उनकी भारी आलोचना के वो शिकार हुए। ईसाई धर्म और इस्लाम की जो दार्शनिक दृष्टिकोण है उसको इन्होंने एक्सेप्ट किया था। दार्शनिक दृष्टिकोण ईसाई धर्म का हो चाहे इस्लाम का हो, और फिर चाहे वो हिंदू धर्म का ही क्यों ना हो। तो हिंदू धर्म संस्कृति से बिलोंग चूंकि ये करते थे, और जब इन्होंने ईसाई धर्म और जो आपका इस्लाम धर्म है उसके धार्मिक दृष्टिकोण को और उसके जो आ, कह सकते हैं जो दार्शनिक दृष्टिकोण है उसको जब एक्सेप्ट करना शुरू किया, उसकी प्रशंसा जब करनी शुरू करी, तो रूढ़िवादियों ने इनकी निंदा करनी शुरू कर दी, सामाजिक बहिष्कार कर दिया, और यहां तक कि इनकी मां ने भी बहिष्कार जो कर रहे थे उनका साथ दिया। और उन्होंने जो भी आ, मतलब देश और जाति और परिवार जो होता है उससे उन्हें बहिष्कृत कर दिया। ये सब ब्रह्म सभा जो था उसके द्वारा किए गए सुधार कार्यों के कारण हो रहा था, परंतु वो अडिग हैं अभी भी। राजा जी ने brahmo samaj के जो आधार बनाए थे उसके दो प्रमुख आधार थे। एक तो था तर्कशक्ति, क्योंकि आप हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं तो आप अंधविश्वास पे बिलोंग बिल्कुल नहीं करेंगे। जो अगर हम धार्मिक, अगर हम अगर हम brahmo samaj के आधार की बात करें, brahmo samaj जो था वो किस आधार पर सामाजिक सुधार करता था और किस प्रकार की, उनका ये मानना था कि किसी भी सिद्धांत पे आप बिलीव करें उसको तार्किक रखें, तार्किक तार्किक सिद्धांत पे बिलीव करें। और तार्किक सिद्धांत जो है वो हमेशा रिन्यू होता रहता है। हो सकता है किसी समय किसी समाज किसी सोसाइटी के लिए कोई सिद्धांत ठीक हो, लेकिन कुछ समय पश्चात वही सिद्धांत उसी समाज उसी सोसाइटी के लिए खराब होने लगे, तो आप उस समय उसको पुरानी परंपरा के अकॉर्डिंग स्वीकार नहीं करेंगे, आप उसे चेंज करेंगे। ऐसा करना चाहिए, इस बात के वो पक्षधर हैं। तो एक तो ये हो गया। दूसरा वेद और उपनिषद। दूसरा क्या है? वेद और उपनिषद।
वेद और उपनिषद इसलिए कि उन्होंने जब वेद और उपनिषदों का अध्ययन किया तो वे पाते हैं कि वे विशुद्ध हैं उपनिषद, और ऐसा भी नहीं है कि ये चैलेंजेबल नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि वेद और उपनिषद तो हैं, इसका मैं हवाला जरूर देता हूं, लेकिन इसमें भी जहां कहीं अतार्किक बात लिखी तो आप उसे अनएक्सेप्ट करने के लिए तैयार रहें। और इसी के आधार पर नैतिकता पर वो बल देते थे और इसी के आधार पर वो कर्म फल पर बल देते थे। उनका जो brahmo samaj है वो कर्म फल पर विश्वास करता था। हालांकि उनका उद्देश्य कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि जो धार्मिक रूढ़िवादिता है, धार्मिक रूढ़िवादिता, इसको समाप्त करने के लिए धर्म परिवर्तित किया जाए, धर्म परिवर्तित हो, इस पर विश्वास नहीं है, विश्वास नहीं, ऐसा उन्होंने नहीं कहा है। ठीक है, ऐसा नहीं कि धार्मिक रूढ़िवादिता को बदलने के लिए आपको धर्म परिवर्तन की आवश्यकता होती है या होगी, बल्कि धर्म में अगर अशुद्धि आई है समाज या समय के अनुसार तो उसे बदलना चाहिए। समझ में आ रही मेरी बात, हाँ या नहीं? किसी नए धर्म की स्थापना करना यह उनका उद्देश्य नहीं था, बल्कि जो वैदिक धर्म में, हिंदू धर्म में जो अशुद्धि थी उसके शुद्धिकरण पर, उसमें शुद्धिकरण वो लाना चाहते थे। इन्हीं में से जब ये सारे काम ये कर रहे हैं तो तमाम सारे लोगों के विरोधी बन गए। तो इन्हीं विरोधियों में एक थे राधाकांत, राधाकांत देव। उन्होंने brahmo samaj के सिद्धांतों का विरोध किया और धर्म सभा का गठन किया। राधाकांत ने, राधाकांत देव, ठीक है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो brahmo samaj है, ये जो brahmo samaj जो एकेश्वरवादी है, जो रूढ़िवादी परंपरा के खिलाफ है, इसके विरोध में इन्होंने धर्म सभा का गठन किया था। धर्म सभा, उनका मानना था कि ये अधर्म के पथ पर चल रहे हैं, अधर्म, अधर्मी बना रहे हैं पुरानी चीजों। जबकि देखिए पुरानी चीजों को brahmo samaj भी एक्सेप्ट करना चाह रहा है, लेकिन यहां अंतर यह है कि धर्म सभा में पुरानी चीजों में पुरानी रूढ़िवादिता को भी शामिल किया गया है, जिसको हटाने की बात लगातार brahmo samaj कर रहा है। तो ये अंतर है brahmo samaj और तत्कालीन जो दूसरी रूढ़िवादी परंपरा को पालन करने वाली जो दूसरी सभाएं थी उनमें। raja ram mohan roy जी की अगर हम और बात करें तो ये मतलब दार्शनिक चिंतन तो इनका था ही, कर्मठ व्यक्ति थे बहुत ज्यादा, आधुनिक राष्ट्र निर्माता इसीलिए इनको कहा जाता है।
कोई भी ऐसा शायद ही कोई पहलू होगा राष्ट्र निर्माण का, आधुनिक राष्ट्र निर्माण का, शायद ही कोई ऐसा पहलू हो जिसको इन्होंने टच ना किया हो। मैंने बताया शुरुआत पे, लेक्चर की शुरुआत पे, धर्म का हो, समाज का हो, रीतियों का हो, शिक्षा का हो, जातियों का हो, स्त्रियों का हो, महिलाओं का हो, तो ये सब पहलुओं को उन्होंने टच किया। ऐसा कोई भी पार्ट नहीं था जिसमें अशुद्धि और उसे टच ना किया उन्होंने और उसे रिफॉर्म ना करने का प्रयास किया हो। तो इसीलिए उन्होंने हिंदू बने रहते हुए हिंदू धर्म को त्यागा नहीं है। ध्यान रखिए, आगे चल करके हम लोग डिरोजियंस के बारे में पढ़ेंगे, वो भी बंगाल के शुद्धिकरण आंदोलन को चलाते हैं, वो हिंदू धर्म को अनएक्सेप्ट कर देते हैं आगे चल। वो जो है हिंदू धर्म को छोड़ करके मांस मदिरा लेने लगते हैं, गोमांस खाने लगते हैं। ये अंदर रह करके, हिंदू धर्म में ही रह करके, अगर हम इनकी बात कर रहे हैं raja ram mohan roy जी की, तो ये धर्म के अंदर ही रह करके धर्म की अशुद्धता को दूर कर रहे हैं, उसमें सुधार लाने का काम कर रहे हैं। जो भी आमा, अब इसमें सबसे बड़ा इसका एग्जाम्पल देखा जाए तो सती प्रथा है। सती प्रथा के खिलाफ तो उन्होंने ऐतिहासिक आंदोलन जो है चलाया था। सती प्रथा को वो एक अमानवीय प्रथा मानते थे। सती प्रथा की अगर हम बात करें तो इसे क्या मान रहे हैं वो? एक अमानवीय, और अमानवीय प्रथा है ही ये, लेकिन उस समय कौन माने इस बात को? ये जो अमानवीय प्रथा है उस समय इसको कौन माने? तो सती जैसी जो अमानवीय प्रथा है इसको समाप्त करने के लिए 1818 में इन्होंने, 1817 से ही जो है कह सकते हैं बहुत तेजी से इसके ऊपर इन्होंने कार्य किया। इनकी भाभी थी, मुझे या, याद नहीं आ रहा है नाम, इनके बड़े भैया की डेथ हो गई तो इनकी भाभी भी सती हुई। इनके घर, इनका घर खुद ही सती प्रथा का समर्थन समर्थन करता था। और जब इन्होंने देखा कि इनकी भाभी को सती होना पड़ा, आप लोगों ने संवाद कौमुदी का नाम सुना होगा, अभी आगे मैं लिखा भी दूंगा, उसमें सती प्रथा का उन्होंने बहुत विरोध किया, उसमें बात का जिक्र किया है कि कैसे वो सती प्रथा के विरोधी बने। 1818 में इस प्रश्न पर कि सती प्रथा समाप्त होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इसके लिए उन्होंने जनमत संग्रह करना शुरू किया और तमाम सारे वो लोग जो इस सती प्रथा को अमानवीय प्रथा मानते थे, इसके समर्थन करने वाले लोगों का एक ग्रुप जो है बनाना शुरू किया और लोगों को समझाना शुरू किया कि यार ये अमानवीय प्रथा है, समझो। और इसके लिए ऐसे मुंह से बोल करके नहीं, तर्क शक्ति के साथ मैंने आपको बताया, पुराने शास्त्रों का जो प्रमाण है उसे दिखाकर।
उन्होंने बताया कि पुराने शास्त्रों के अनुसार हिंदू धर्म जो है वो सती प्रथा विरोधी है, आप इसे ना करें, समझाने का प्रयास किया। उन्होंने तार्किक रूप से भी समझाने का प्रयास किया कि किसी को आप कैसे मार सकते हैं, आपने उसे पैदा नहीं किया है, आप उसे मार कैसे सकते हैं? पैदा करने वाला वो, मारने वाला वो, आप क्यों कर रहे हैं ये काम? अमानवीय है ये। जो हिंदू धर्म एक चींटी को मारने के लिए पाप समझता है, एक बिल्ली के मर जाने पर पाप समझता है, आज एक स्त्री को मार रहा है, मानवीयता नहीं रह गई है क्या? दया भाव नहीं है? आप एक पशु को मारते समय दया दिखाते हैं और एक स्त्री को मारते समय दया से हीन हो जाते हैं। ऐसे तमाम सारी दुहाइयां उन्होंने दी, समझाया। कलकत्ता के शमशानों में वे जाया करते थे। सती प्रथा को अगर कोई कर रहा है तो उस परिवार से मिलते थे, रोकते थे, समझाते थे, उसको सती होने से बचाते थे उस स्त्री को। और इन सब कामों के लिए उन्होंने इस जैसे विचार, जो इसको मानते हैं कि अमानवीय कृत्य है, इस जैसे विचार को मानने वाले लोगों का एक दल बनाया। वो दल बना करके उन्होंने लोगों को कहा कि जाओ देखो कहाँ कौन सती होने वाला है, निगरानी रखो जबरदस्त तरीके की। ये सब काम जो सरकार को करना चाहिए था वो ये कर रहे थे, जो समाज के नेताओं को करना चाहिए था वो ये कर रहे थे। रूढ़िवादी हिंदुओं ने इसके खिलाफ जो है जम करके आवाज उठाई। यार अजीब बात है, सती प्रथा जैसी चीजों को भी अब ये समाप्त कर रहा है, जरूरत से ज्यादा आगे बढ़ गया है व्यक्ति ये। तमाम सारे जो रूढ़िवादी विचारधारा के जो हिंदू थे उन्होंने इसका विरोध किया। और इसके विरोध के लिए आ, ऐसा नहीं है कि सरकार जो है ये काम, उस समय लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है वो गवर्नर जनरल था, उसने सती प्रथा के लिए कानून बनाने के लिए एक याचिका लेकर के वो आया था, तो उसके खिलाफ कि वो कानून पारित ना हो, तमाम सारे रूढ़िवादी हिंदू जो थे वो विधानमंडल में जाकर के याचिका उन्होंने इसके अगेंस्ट में दी कि सती पर पाबंदी लगाने की जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक की जो याचिका है उस पर कार्रवाई को मंजूरी विधानमंडल ना दे। तो जब ये याचिका रूढ़िवादी हिंदुओं ने लगाई तो इसके विरोध में और बेंटिंक के समर्थन में प्रबुद्ध हिंदुओं की ओर से raja ram mohan roy जी ने एक याचिका लगाई कि जनाब ये पारित होना चाहिए। और फलतः अठारह सौ उनतीस में मालूम है आपको क्या हुआ, अठारह सौ उनतीस में जो सती प्रथा है ये क्या हो गई, समाप्त हो गई, इसका कानून आ गया, सती प्रथा समाप्त। तो ये बहुत बड़ा स्टेप था जो इनके प्रयासों से किया गया था, बहुत बड़ा स्टेप था ये।
तो ये था उनका समाज सुधार, मतलब ये ये brahmo samaj की स्थापना करके इस प्रकार से हर एंगल को वो सुधार करना चाहते थे। मुगल शासक थे <clears throat> अकबर द्वितीय, उनकी पेंशन को लेकर के वो लंदन गए थे उस पर चर्चा करने के लिए, और कुछ धर्म की बातें भी करनी थी। शायद 1831 के आसपास गए थे जहाँ तक मैं सही हूँ तो। और कुछ ही समय बाद 1833 में ब्रिस्टल में उनकी डेथ हो गई। 1833 में ब्रिस्टल जगह है, ब्रिस्टल ये लंदन में ही है, इंग्लैंड, वहाँ पे इनकी जो है डेथ हो गई, मृत्यु हो गई, निधन हो गया। और इनका निधन होना स्वाभाविक सी बात है, जिस समय brahmo samaj स्ट्रगल के पॉइंट पर है, पीक पर है, उस समय इनका निधन होना brahmo samaj के लिए एक बहुत बड़ा आघात था। तो मैं आपको बताऊं कि इनके द्वारा एस्टैब्लिश जो ये brahmo samaj है, बहुत सारी चीज़ों पर उसने बल दिया। तो brahmo samaj के कार्यक्षेत्र की अगर हम बात करें, brahmo samaj जो है उसका जो कार्यक्षेत्र था वो किन किन क्षेत्रों में था, उसकी अगर हम बात करें तो भाई बहुविवाह ये बहुत प्रचलित हुआ करता। कुरीतियों की बात कर रहा हूं, जितनी भी सामाजिक कुरीतियां हैं। अब आप सोचेंगे कि केवल एकेश्वरवादियों को ही प्रमोट करना, एकेश्वरवाद ही लेकर के आना, धार्मिक ही केवल रिफॉर्म होना, ऐसा नहीं है। धर्म और समाज एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होते हैं। प्रत्येक समाज किसी न किसी धर्म को फॉलो करता है और धर्म किसी न किसी समाज में इनबिल्ट होता है। धर्म सुधार से समाज सुधार और समाज सुधार से धर्म सुधार होता है। तो स्वाभाविक सी बात है कि उन्होंने सिर्फ धर्म सुधार नहीं किया होगा, समाज सुधार भी किया और इनकी संस्था ने भी। तो इसमें बहुदेववाद है। ऑब्वियस सी बात है कि एकेश्वरवादी थे तो मूर्ति पूजा विरोध, मूर्ति पूजा, बहुविवाह, मूर्ति पूजा, बहुपत्नी प्रथा हुआ करती थी उस समय। बहुपत्नी प्रथा, लोग कई कई शादियां करते थे, ये सब कुरीतियां हैं। सती प्रथा जो कि अभी अभी मैंने आपके सामने लिखी ही, इस क्षेत्र में भी brahmo samaj ने कार्य किया। बाल विवाह, बाल विवाह, ये सब कुरीतियां हैं जो उस समय होती थी। और अगर हम देखें इन सब इन सब चीजों का क्या किया है, विरोध किया है, विरोध, इन सब चीजों का विरोध हुआ है। विरोध हुआ है बहुपत्नी विवाह का, विरोध विरोध हुआ है बाल विवाह का, सती प्रथा का, बहुविवाह का, मूर्ति पूजा का। समर्थन की बात करें, विधवा पुनर्विवाह, विधवा पुनर्विवाह, इसका समर्थन हुआ है।
विधवा विवाह का समर्थन, नैतिकता, नैतिकता पर बल, ये इस पर काम करते थे। कर्म फल में विश्वास करना, कर्म फल में विश्वास लोगों का होना चाहिए, ऐसा उनका बिलीव था। सर्वधर्म संभाव हो, ब्रदरहुड जिसको बोल सकते हैं, सर्वधर्म संभाव, सर्वधर्म संभाव होना चाहिए, समान रूप से सभी धर्मों को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। निर्गुण ब्रह्म की आपको आराधना करनी चाहिए या मानना चाहिए, निर्गुण ब्रह्म को। निर्गुण ब्रह्म, निर्गुण ब्रह्म का मतलब एक ही ब्रह्म है, निरंकार है वो, ठीक है। तो निर्गुण ब्रह्म उपासक हों, brahmo samaj इस पर बल दे रहा है। तमाम सारी जो धार्मिक पुस्तकें हैं, पुरुष हैं, पुरोहित वर्ग जिसको बोल सकते हैं, ऐसी तमाम सारी वस्तुएं जो अपनी ही सर्वोच्चता को सिद्ध करती हो, उस पर अविश्वास, छुआछूत, जाति भेदभाव, अंधविश्वास, इन सब चीजों का विरोध इनके कार्यों में शामिल था, इनकी संस्था में के कार्यों में शामिल था। साथ ही वो बंगाल में और दूसरी जगहों पर भी बंगाली और अंग्रेजी शिक्षा के प्रचारक के रूप में भी माने जाते हैं। तो ये एक फील्ड थी जो जिसमें ये काम करते थे। अब इनके कुछ और भी चीजें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब हम आ, महिलाओं के बारे में बात करें तो धार्मिक बात तो मैंने आपको कर ली। धार्मिक रूप से अगर हम देखें तो ये एकेश्वरवादी हैं, एकेश्वरवादी हैं और समाज में सुधार इसी रूप में लाना चाहते हैं, तार्किकता के दम पर लेकर के आना चाहते हैं सामाजिक सुधार। लेकिन समाज में एक वर्ग है, अब जाति रूप, जाति भी बहुत फैली हुई है और जाति में भी एक विशेष वर्ग है महिला। महिलाओं के हिसाब से अगर हम देखें तो raja ram mohan roy जो हैं वो महिलाओं के पक्के समर्थक, महिलाओं की दशा की बात चलिए बात कर लेते हैं जब बात हो रही है महिलाओं की दशा, इस पर उनका क्या विचार है। तो यहां आपको ध्यान रखना है, वे यानी कि raja ram mohan roy महिलाओं के पक्के समर्थक हैं। महिलाओं के पक्के समर्थक होने का मतलब क्या है? आपने देखा कि जैसे जाति है, अब जैसे हिंदू धर्म है तो हिंदू धर्म में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, हाँ, तो इनमें से जैसे जैसे इस तरफ बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे सामाजिक जाति स्तर जो है वो निम्न होता जा रहा है। अब स्वाभाविक सी बात है, इन सभी जातियों में स्त्रियां हैं, तो एक स्त्री जाति मान लीजिए, इसमें सबसे निचली, शूद्र से भी निचली जाति में स्त्री है, फिर वो चाहे कुलीन वर्ग की ही स्त्री क्यों ना। मैंने बताया ना, इनके खुद के परिवार की जो, इनकी खुद की भाभी को जो है सती होना पड़ा। तो ये जो कुरीतियां हैं ये किसी एक वर्ग को प्रभावित नहीं कर रही हैं, उच्च और निम्न वर्ग सबको प्रभावित कर रही हैं। तो ये कैसे देखिए भेदभाव है कितना। तो ये नारी की जो दशा है, स्त्री की जो दशा है, उसके उत्थान के लिए पक्का समर्थन है इनका, हमेशा हमेशा पक्का समर्थन है। उनकी जो हीन दशा है वो इसके कट्टर विरोधी हैं और वे इस बात का पुरजोर विरोध करते हैं कि महिलाएं पुरुषों की तुलना में बौद्धिक स्तर पर या फिर नैतिक दृष्टि से निकृष्ट हैं, जो कि उस समय का समाज यही मानता था। और इसीलिए बहुविवाह, इसीलिए बहुपत्नी विवाह, इसीलिए विधवाओं के को सती होने की जो स्थिति थी वो प्रचलित थी, जिसकी वो आलोचना करते थे। उनका मानना था कि समाज में समाज में स्त्रियों की दशा वो किसी भी स्थिति में पुरुषों से कम नहीं होनी चाहिए, यानी स्त्रियों और पुरुषों की दशा बराबर होनी चाहिए, फिर वो चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, आर्थिक क्षेत्र हो या फिर सामाजिक क्षेत्र हो। आप समाज में उसे निम्न क्यों घोषित करते हैं? वो समाज के योग्य क्यों नहीं है? पर्दा प्रथा क्यों करके चले वो? वो आर्थिक मामलों को हैंडल क्यों नहीं कर सकती? संपत्ति में उसका कोई अधिकार क्यों नहीं है? पुरुषों का ही संपत्ति में अधिकार, उत्तराधिकार का अधिकार क्यों है? शिक्षा में उसे पिछड़ा क्यों रखा गया है, चाहे वो ब्राह्मण परिवार की ही क्यों ना हो, और शूद्रों की तो कोई क्या ही बात उस समय। इन सब चीजों का उन्होंने विरोध किया कि ऐसा नहीं होना चाहिए और इन्हें समानता मिलनी चाहिए हर हाल में। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि महिलाओं के सही सामाजिक स्थिति के वो पुरजोर समर्थक हैं।
और <clears throat> क्योंकि इस तरीके की चीजें ही समाज में सुधार लेकर के आ सकती थी, इसलिए उस, उस क्षेत्र में उन्होंने भरसक प्रयत्न भी किए। और ये सारी चीजें बदल सकती थी समाज को शिक्षित करके। समाज जो है वो कैसा बने, शिक्षित हो। स्त्रियों को भी शिक्षा तब मिलेगी जब समाज को इस बात की शिक्षा मिले कि हाँ उसे शिक्षित होना चाहिए, इसके लिए समाज ही अशिक्षित है। और समाज को शिक्षित होने के लिए उन्होंने आधुनिक जो शिक्षा है उसके जो प्रारंभिक प्रचारक हैं उनका बड़ा समर्थन किया है, जो भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रारंभिक प्रचारक हैं। और इसी वजह से उनको भी, raja ram mohan roy जी को भी भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रचारक, प्रारंभिक प्रचारकों में से एक माना जाता है। आप लोगों ने डेविड हेयर का नाम सुना होगा शायद। डेविड हेयर वर्ष 1800 में एक घड़ी साज के रूप में ये भारत आया था और 1817 में इसने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की। कलकत्ता में, कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की और इसकी स्थापना में डेविड हेयर का साथ raja ram mohan roy जी ने दिया। तो raja ram mohan roy की सहायता से डेविड हेयर ने ये आधुनिक शिक्षा के प्रचार के लिए ये कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। अब ये चाहते थे, डेविड हेयर महोदय चाहते थे कि इसमें पाश्चात्य जो शिक्षा है, आधुनिक पाश्चात्य शिक्षा है, उसको भी लेकर के आया जाए, टेक्निकल जो पढ़ाई है उसको भी लेकर के आया जाए, केवल धार्मिक ज्ञान के लिए संस्थाएं न खोली जाएं। हालांकि raja ram mohan roy ने भी अपने खर्च पर कलकत्ता में एक अंग्रेजी स्कूल चलाया था और इन्होंने भी अपना खर्च पर ही इनका समर्थन किया। डेविड हेयर का समर्थन raja ram mohan roy ने किया। और इसमें वॉल्टेयर जो प्रसिद्ध दार्शनिक थे, रूसो, दांते, इन सब के जो दार्शनिक चिंतन हैं और तमाम सारी जो यांत्रिकी की पढ़ाई है, यांत्रिकी मैकेनिकल जो स्टडी है, उसको कराने का समर्थन इन्होंने दिया था, जो उस समय तक होता नहीं था। raja ram mohan roy ने 1825 में 1825 में वेदांत कॉलेज की भी स्थापना की थी, आपको मालूम होगा शायद, वेदांत कॉलेज। और इस वेदांत कॉलेज में भी आधुनिक शिक्षा के प्रचार पर उन्होंने जोर दिया था।
भारतीय जो विद्या है, शिक्षा जो है, वो पाश्चात्य सामाजिक विषयों और भौतिक विषयों की जो पढ़ाई है उसकी सुविधाओं के साथ उपलब्ध हो सके, इस इस उद्देश्य के साथ ये वेदांत कॉलेज की एस्टैब्लिशमेंट उन्होंने किया था। और वे चाहते थे कि बंगाली भाषा को लोग अपनाएं, समृद्ध बनाया जाए बंगाली भाषा को। इसके लिए उन्होंने बांग्ला व्याकरण जो है लिखी है। बांग्ला व्याकरण, बांग्ला व्याकरण क्यों लिखी है? बांग्ला व्याकरण जो है वो बंगाली भाषा में शुद्धता के लिए, बंगाली भाषा शुद्धता के लिए, शुद्ध शुद्ध बंगाली भाषा के लिए बांग्ला व्याकरण की भी रचना इन्होंने करी है। और बंगाली भाषा में कुछ पद्य खंडों की रचना करी है जिससे कि सारी चीजों में सुधार लाया जा सके। तो शैक्षिक सुधार इनके हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट था और ये शैक्षिक सुधार पर बहुत ज्यादा बल देते थे क्योंकि समाज इसी शैक्षिक सुधार के दम पर आगे जो है वो सुधारा जा सकता था, आगे समाज में सुधार जो है इसी के दम पर बहुत अच्छी तरीके से लाया जा सकता था। ये ऐसा मानना था इनका, और मानना गलत नहीं था। इसमें कुछ विदेशी अगर इनका साथ देते या अगर इनको किसी विदेशी का साथ देना पड़ता था, बशर्ते कि वो भारत की सामाजिक दशा को सुधार सके, तो उसका साथ देने के लिए तैयार। इसमें एक उदाहरण मैंने यहाँ पे आपको डेविड हेयर का दिया। स्वाभाविक सी बात है कि इस तरीके की जो सुधार वो कर रहे थे, उस तरीके के सुधार के लिए प्रचार की भी आवश्यकता थी और लोगों तक जो लोग पढ़ सकते हैं, जो पढ़े लिखे हैं, उनके भी अंदर अगर इस तरीके की कुरीतियां हैं, उनके अंदर भी अगर रूढ़िवादिता है, उसको दूर करने के लिए अगर वो अपने विचार पहुंचा सकते हो तो पहुंचाने का प्रयास करते थे। और इस प्रयास में पत्रकारिता को उन्होंने माध्यम बनाया और इसीलिए राजा राम Ram Mohan Roy को राजा Ram Mohan Roy को भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कहा जाता था। अग्रदूत, भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कहते थे किसको? राजा Ram Mohan Roy जी को, इसीलिए कहा जाता है। और कोई बात नहीं, पत्रकारिता में भी अव्वल, कौन सी चीज इसमें अव्वल ना हो। जनता के बीच में जो वैज्ञानिक तार्किक साहित्य हैं, राजनीतिक ज्ञान का जो प्रचार है, उसमें तार उसमें जो भी तात्कालिक विषय जिसमें दिलचस्पी दिखाई जा सकती थी, जिसमें जनमत तैयार करने की बात की जा सकती थी, सरकार के सामने जनता की मांग रखने की जो बात बात की जा सकती थी, शिकायत रखने की जो बात की जा सकती थी, उसके लिए उन्होंने पत्रकारिता का सहारा लिया। और पत्रकारिता भी विभिन्न भाषाओं में, बांग्ला में, फारसी में, हिंदी में, अंग्रेजी में, तमाम सारी पत्र पत्रिकाएं उन्होंने निकाली, तमाम सारी पत्र पत्रिकाएं उन्होंने निकाली। इसमें से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है संवाद कौमुदी।
संवाद कौमुदी, ये इन्हीं का ही पत्र है, raja ram mohan roy जी का ही। 1821 में इन्होंने इसको प्रकाशित किया था और इसी में सती प्रथा के बारे में बलपूर्वक इन्होंने कहा है, सती प्रथा के बारे में बलपूर्वक इन्होंने आलोचना करी है सती प्रथा की। इसी तरीके से था एक मिरातुल अखबार 1822 में, मिरात उल अखबार 1822 में इन्होंने मिरातुल अखबार जो है वो निकाला। तो पत्रकारिता में भी अग्रदूत रहे हैं, नो डाउट, और पत्रकारिता के साथ साथ राजनीति में भी। अब राजनीति भी इनसे अनछुआ पहलू नहीं है, मैंने आपको पहले ही बताया। राजनीति के रूप में भी काफी ज्यादा ये जाने गए। बड़े बड़े जो जागीरदार, जमींदार वगैरह जो हुआ करते थे बंगाल में, वो तमाम सारे वर्गों का शोषण करते थे और इसलिए जो इस तरीके की शोषण पूर्व जो इनकी कार्रवाई थी उसकी घोर निंदा ये करे हैं। तमाम सारी जो रैयतों के द्वारा दिए जाने वाले जो बड़े बड़े लगान हैं उनकी जो अधिकतम मात्रा है उसको उन्होंने फिक्स करने के ऊपर पैरवी करी। मनमाने तरीके से वो लगान नहीं बढ़ना चाहिए, इसकी पैरवी करी। आपने देखा कि जहां सती प्रथा को लाने के लिए रूढ़िवादी हिंदुओं के विरोध में वो अंग्रेजों के समर्थन में खड़े हुए, वहीं दूसरी तरफ सरकार के विरोध में भी खड़े हुए। और विरोध में खड़े होने की बात जब हम करेंगे तो जैसे तमाम सारी ऐसी भूमि जो करमुक्त भूमियां हुआ करती थी, जिस पर सरकार जब टैक्स लगाने की बारी करती तो सरकार का उन्होंने विरोध किया। निर्यातित वस्तुओं पर तमाम सारे टैक्सेस लगाए जाते थे, सरकार से सरकार को उन्होंने ज्ञापन सौंपा कि जो भी निर्यातित वस्तुएं हैं उनके लिए टैक्स ना बढ़वाया जाए। निर्यातित वस्तुओं पर टैक्स की बात हो या फिर भूमि पर लगान की बात हो या फिर रैयतों के अत्याचार हों, रैयत दार जो हुआ करते थे उनके द्वारा जो लगान है, लगान उसकी अधिकतम जो सीमा है वो तय होनी चाहिए। ये इस तरीके के जो काम हैं ये वो राजनीति राजनीतिक कार्यों के अंतर्गत गिने जा सकते हैं raja ram mohan roy जी के, जिसमें वहां पर भी वो शुद्धि चाहते थे।
उन्होंने भारतीयकरण करने की बात करी है, जो जो कह सकते हैं कि जो भी उच्च सेवाएं हैं, उच्च सेवा के जो भी पद हैं, उच्च सेवा पद, इसका भारतीयकरण हो। भारतीयकरण मतलब इसमें भारतीय शामिल हों, उच्च सेवा के पदों पे भारतीय क्यों नहीं जा सकते। और फिर देखा अंग्रेजों ने नहीं माना तो आगे चल करके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, है ना। कार्यपालिका और न्यायपालिका इसको पृथक किए जाने के समर्थन में थे। उन्होंने मुकदमों की सुनवाई ज्यूरी प्रथा के माध्यम से करने के लिए भारतीयों का और यूरोपियों का जो आचरण हो वो समान हो, भारतीयों और यूरोपियों की जो न्याय पद्धति है उसकी समानता हो, इस पर भी पुरजोर पैरवी करी हुई है। तो ये तमाम सारी ऐसी फील्ड्स हैं जिसमें हम कह सकते हैं कि राजनीतिक रूप से भी वो काफी ज्यादा एक्टिव थे, राजनीतिक रूप से भी बहुत ज्यादा एक्टिव हैं। स्वाभाविक सी बात है कि ये कोई भी क्षेत्र ऐसा जो समाज सुधार के लिए आवश्यक था उस समय जिसको उन्होंने टच ना किया हो, सबको टच किया था। अब लेकिन एक पहलू और है जो यहां पर इस अध्याय में होना चाहिए। थोड़ा सेशन लंबी हो रहा है, लेकिन I hope कि आप जो है समझ समझ सकते हैं, क्योंकि इसको बीच में ब्रेक करना उचित नहीं था। आपने देखा कि 1833 में raja ram mohan roy जी की डेथ हो गई। 1833 में raja ram mohan roy जी की मृत्यु हो गई। तो उसके बाद brahmo samaj को किसने संभाला, यह भी एक प्रश्न आ जाता है। तो इस पर भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे, उसके बाद हम चीजों को कंक्लूड करेंगे। raja ram mohan roy की मृत्यु के बाद आपको मैं बता दूं कि जो brahmo samaj है इसमें तमाम सारे प्रबुद्ध वर्ग के लोग भी शामिल थे, उसमें द्वारकानाथ ठाकुर भी हैं। द्वारकानाथ ठाकुर के बेटे थे devendra nath tagore, devendra nath tagore. रविंद्रनाथ टैगोर के devendra nath tagore पिता हैं और उनके पिता हैं द्वारकानाथ ठाकुर। तो devendra nath tagore ने आगे चल करके इनके बाद में brahmo samaj की जो बागडोर है वो संभाली। 1842 में ये brahmo samaj में शामिल हुए और इनके आने से brahmo samaj में एक नई चेतना का प्रवाह हुआ, नया पक्ष जो है इन्होंने शुरू किया, नए तरीके से उसको रिफॉर्म करने की बात करी। हालांकि devendra nath tagore भी समाज सुधार की तमाम सारी संस्थाओं से पहले से भी जुड़े हुए थे। जैसे कि मैं आपको बताऊं, ये पहले जो है ज्ञानवर्धिनी सभा से जुड़े हुए थे। ज्ञानवर्धिनी सभा से भी जुड़े हुए थे। आप लोगों ने तत्वबोधिनी सभा का नाम सुना होगा, तत्वबोधिनी सभा, ये तत्वबोधिनी सभा से भी जुड़े हुए थे देवेंद्रनाथ टैगोर। तो ज्ञानवर्धिनी सभा है, तत्वबोधिनी सभा है, इन सभाओं से ये जुड़े रहे। अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना हुई है। अब इन सभाओं के क्या उद्देश्य थे जो आगे चल करके brahmo samaj में विलय होते हुए दिखाई देते हैं? इनके उद्देश्य भी वही हैं। प्राचीन भारतीय सभ्यता जो है और जो raja ram mohan roy के जो विचार हैं, इनका प्रचार करना। अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा जो स्टैब्लिश हुई है, इसने एक पत्रिका भी निकाली थी, तत्वबोधिनी पत्रिका। तत्वबोधिनी पत्रिका, ये तत्वबोधिनी पत्रिका भी इसने निकाली थी तत्वबोधिनी सभा ने। ठीक है, तत्वबोधिनी सभा को पहले तत्वरंगिनी सभा के नाम से जाना जाता था, फिर बाद में तत्वबोधिनी पत्रिका भी निकाली गई। और धीरे धीरे करके इस समय बाद में ये जो brahmo samaj है और जो देवेंद्रनाथ टैगोर का जो समय है, इस समय इसमें दूसरे भी प्रबुद्ध वर्ग के लोग जुड़ने लगे, जिसमें ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम लिया जा सकता है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, वो भी इसी से आगे चल करके जो है जुड़े। अश्विनी दत्त का नाम आप लिख सकते हैं, अश्विनी दत्त। ठीक है, तो ऐसे तमाम सारे लोग जो हैं वो इनके साथ आकर के जुड़े। तो इन्होंने जो है आगे चल करके इसको और आगे बढ़ाया। लेकिन कुछ समय बाद देवेंद्रनाथ टैगोर और जो ये brahmo samaj के जो दूसरे समर्थनकर्ता थे, खासकर यूरोपियन समर्थनकर्ता, और जो जिनके raja ram mohan roy के साथ ठीक ठाक संबंध थे, जैसे अलेक्जेंडर डफ की बात कर लेते हैं, तो उन सब लोगों के साथ में इनके संबंध जो है वो बिगड़ गए। अठारह सौ तैंतालीस उनतालीस के आसपास अलेक्जेंडर डफ और प्रेस्बिटेरियन चर्च के जो पादरी वगैरह थे उनसे इनके मतभेद हुए। क्यों मतभेद हुए? क्योंकि इन लोगों ने आगे चल करके हिंदू धर्म के खिलाफ जो है brahmo samaj की जो नीतियां थी उसके खिलाफ जो है प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया। तो इनसे उनके काफ़ी मतभेद हो गए जो कि पहले समर्थन में थे। लेकिन कोई बात नहीं, सामाजिक कुरीतियों का और इन सब चीज़ों का उन्होंने दृढ़तापूर्वक जो है वो आ, आ, सामना किया है। विधवा विवाह हो, सती प्रथा हो, बहुविवाह हो, अन्य धार्मिक जो भी आडंबर है उसके सबके उन्मूलन के लिए उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से कार्य किया देवेंद्रनाथ जी ने। देवेंद्रनाथ जी के बाद बारी आती है देवेंद्र नाथ जी के बाद अगर हम देखें तो इनके बाद बारी आती है आ, keshav chandra sen जी की। keshav chandra sen, keshav chandra sen, इन्होंने आगे चल करके brahmo samaj को संभाला। और keshav chandra sen जो थे ये brahmo samaj से अठारह सौ अट्ठावन में जुड़े, 1858 में। और जब ये अठारह सौ अट्ठावन में काफी मतलब स्फूर्तवान व्यक्ति थे ये, अठारह सौ अट्ठावन में उन्होंने सदस्यता ग्रहण करी और उसी वर्ष इनको जो है आचार्य की उपाधि दी गई। आचार्य की उपाधि devendra nath tagore जी ने ही दी keshav chandra sen जी को और कार्यभार इनको सौंप दी। बहुत अच्छे वक्ता थे, वाक्पटुता से बहुत आ, अच्छा रिश्ता था इनका। उदारवादी विचारधाराओं में से एक मानने वालों में से एक थे, तो बहुत लोकप्रिय हुए। और इनके इनके समय में भी जो ये brahmo samaj है वो काफ़ी ज़्यादा आगे फला फूला, लोकप्रिय हुआ। और इन, इनके समय बंगाल में बहुत सारी शाखाएं अठारह सौ पैंसठ उनसठ तक शायद या चौंसठ तक तकरीबन जो है चौवन शाखाएं जो है इन्होंने बंगाल में खोल ली। brahmo samaj की शाखाओं की बात हो रही है, तकरीबन चौवन शाखाएं अठारह सौ पैंसठ तक बंगाल में खुल गई। और इसके अलावा इन्हीं के ही समय में, आचार्य keshav chandra sen के ही समय में जो संयुक्त प्रांत है, संयुक्त प्रांत जिसे आप अब यूपी कहते हैं, ठीक है, वहां पर और जो दूसरे भी मतलब प्रांत वगैरह हुआ करते थे वहां पर भी इन्होंने प्रचार प्रसार किया। जैसे मद्रास की बात कर लेते हैं, बंबई की बात कर लेते हैं, तो बंगाल के बाहर भी इसका प्रचार इन्हीं के समय में हुआ। बहुत सारी शाखाएं खुली थी तब। मद्रास, मद्रास लिखा है ना, पंजाब, पंजाब भी लिख सकते हैं आप इसमें, पंजाब में भी इसकी शाखा खोली गई। तेजी से जो है इन्होंने भी कार्य किया। लेकिन आगे चल करके keshav chandra sen और devendra nath tagore के बीच में मतभेद हो गया। सेन और देवेंद्रनाथ जो हैं इनके बीच में मतभेद हो गया, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उदारवादी थे। आचार्य चंद, जो keshav chandra sen है बहुत ज़्यादा ही उदारवादी थे, किसी भी चीज़ को एक्सेप्ट करने वाले, हर चीज़ में, तो फिर परफॉर्म कैसे होगा, थोड़ा रिजिड होना पड़ेगा। तो इनके जब मतभेद हुए तो छाछठ में तकरीबन पैंसठ छाछठ में ही अठारह सौ पैंसठ के आसपास ही फिर keshav chandra sen जो थे उनसे आचार्य की जो पदवी थी, आचार्य की पदवी इन इन्होंने वापस ले ली, वापस ले ली। किन्होंने वापस ले ली? जिन्होंने दी थी। किन्होंने दी थी? devendra nath tagore जी ने। और इस प्रकार से इनका जो एक रिश्ता जो जुड़ा हुआ था आर्य समाज के, माफ कीजिएगा, brahmo samaj के साथ में, वो रिश्ता जो है थोड़ा पृथक होता हुआ समझ में आया। और आगे चल करके वर्ष अठारह में इन्होंने ही bhartiya brahmo samaj की स्थापना कर दी। सेन ने ही bhartiya brahmo samaj इसकी स्थापना कर दी कर दी अठारह सौ छाछठ अपने विचारों के साथ। और अठारह सौ छाछठ में ही devendra nath tagore जी ने ये जो brahmo samaj था उसी को ही आदि brahmo samaj के नाम से उसको रख दिया, आदि brahmo samaj. ठीक है, तो ये आदि brahmo samaj की स्थापना हो गई अठारह सौ छाछठ में, आप इसको कह लीजिए। वास्तविक रूप में ये brahmo samaj ही है, पर चूंकि इससे पृथक हो गए, भारतीय brahmo samaj के रूप में अलग हो गए। आगे चल करके भारतीय brahmo samaj जो कि सेन जो थे, keshav chandra sen, keshav chandra sen जी जो हैं, जो इनके द्वारा ये भारतीय brahmo samaj जो चलाया गया था, इनके भी काफी समर्थन करता थे, काफी अनुयायी थे, लेकिन इनके अनुयायी भी इनसे पृथक हो गए। उसका कारण ये था कि 1878 में, 1868 में, 78 में इनकी 13 वर्ष की बेटी थी जिसका इन्होंने विवाह किया, और जिससे विवाह किया वो कूच बिहार के कूच बिहार के अल्पवयस्क राजा थे, अल्पवयस्क राजा थे। और इस घटना के कारण इनके जो समर्थक थे वो इनसे पृथक हो गए, नाराज हो गए कि यही सब तो ये बाल विवाह, ये तो आप देख रहे हैं कि brahmo samaj और raja ram mohan roy, इन सब के विचारों में तो ये सामाजिक कुरीतियां हैं और उसी को बढ़ावा दे रहे हैं। बेटी भी अल्पवयस्क है, जिससे शादी हो रही है दूल्हा वो भी अल्पवयस्क है, और वो भी पूरे वैदिक कर्मकांडों से किया, वैदिक कर्मकांडों से, वैदिक कर्मकांड। और आप सब लोगों को मालूम है कर्मकांड का तो विरोधी है, विरोध किया जा रहा है, नहीं होनी इस तरीके की पूजा पाठ। तो इसलिए तमाम सारे लोगों ने फिर इनसे भी इनका साथ जो है वो छोड़ दिया। और 1878 में साधारण ब्रह्म सभा की स्थापना हुई। 1878 में साधारण ब्रह्म सभा, इसकी स्थापना करी गई। और इसकी स्थापना में दो तीन लोगों के नाम आते हैं, जिसमें आनंद मोहन बोस का नाम आता है। आनंद मोहन बोस, ये एक प्रमुख नाम आपको ध्यान रखना है, आनंद मोहन बोस। शिवचंद्र देव, एक नाम आता है शिवचंद्र देव, ये keshav chandra sen से पृथक होकर के ये नाम आ रहे हैं, ठीक है। उमेश चंद्र दत्त, इन सब लोगों ने मिलकर के बेसिकली इनका नाम याद रखेंगे आप, इन्होंने साधारण brahmo samaj की स्थापना। अब देखिए कितनी समाज हो गए, कितने समाज हो गए, जरा देखिए शुरुआत से, शुरुआत से देखिए, शुरुआत से देखेंगे तो एक आपको मिलेगा aatmiya sabha, ठीक है। aatmiya sabha के बाद आपको मिलेगा ब्रह्म सभा, वही नाम चेंज होकर के brahmo samaj बना। और फिर आप देखेंगे आगे चल करके दूसरी चीजें भी आनी शुरू हो जाएंगी इसी में, ठीक है। ये यहां पर ये तत्वबोधिनी सभा है, ठीक, तत्वबोधिनी सभा है, ज्ञानवर्धिनी सभा है, ये सब भी आपको ध्यान रखना है, इसी के पैरेलल में चल रही हैं। और फिर उसके बाद आप देखेंगे भारतीय ब्रह्म सभा है, brahmo samaj है, फिर आदि brahmo samaj है, और फिर उसके बाद में ये साधारण brahmo samaj है, ठीक है। साधारण brahmo samaj, समाज लिख लीजिएगा, सभा नहीं, समाज, साधारण brahmo samaj, समाज, ठीक है। तो ये सब चीजों का एस्टेब्लिशमेंट वन बाय वन यहां पर होते हुए हमको दिखाई देता है। तो आई होप कि आपको ये पूरा का पूरा जो मैंने समझाया है brahmo samaj के बारे में और आ, ये जो raja ram mohan roy जी इसके बारे में जो समझाया है वो अच्छी तरह से समझ में आया होगा। इसकी पीडीएफ मैं आप लोगों को दे दूंगा, लेकिन ये लेक्चर आपको कई बार देखना होगा। जब आप कई बार देखोगे तब आपको समझ में आएगा कि हाँ भाई ये एक मतलब ऐसा चैप्टर है जिसको हम ठीक तरीके से हमें जानना समझना चाहिए। बहुत सारी संस्थाएं जिसके ऊपर अभी हम चर्चा करेंगे अगले एपिसोड में। आज के एपिसोड में फिलहाल यहीं तक। जाते जाते मैं आपको बता दूं कि 18,999 में आपको बैच थ्री मिल रहा है, लेकिन तब जब आप विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करेंगे, अन्यथा बहुत महंगा पड़ेगा आपको ये। और इसमें एडमिशन लेने की जो लास्ट डेट है वो सात तारीख ही है, सात अप्रैल है। शाम को छः बजे ये बैच शुरू हो चुका है, इसलिए अतिशीघ्र इसमें एडमिशन लें और विरद लाइव कोड का इस्तेमाल। आप हमसे इंस्टाग्राम में इसको स्कैन करके जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम में इसको स्कैन करके जुड़ सकते हैं। सभी जगहों पर मैं virad dubey जीरो वन नाम से ही मिलता हूं। आज के इस सत्र में बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मुलाकात करेंगे अगले सत्र में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.